Hello everyone, welcome to your channel Maitri Paatshala, I hope you all will be happy and healthy. So, आज के स्क्लास में हम डिसक्स करने जा रहे हैं, क्लास 5th NCRT EVS Chapter 12 and the chapter name is What If It Finishes की, एक MCQ Worksheet. I hope आपने चैप्टर को अच्छे से रीड किया होगा, आपने इसकी एक पहले मैंने एक Worksheet वीडियो अपलोड की थी, वो भी आपने सॉल्व की होगी. In the end, हम इसकी एक MCQ Worksheet करेंगे, अमीद करती हूँ आपको ये Worksheet काफी हेल्प करेगी. First हमारा यहाँ पर क्योशन है, वोक्षे स्टार्ट करने से पहले यदि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, so please सब्सक्राइब बाई चैनल मैत्री पाच्छाला, share this channel with your friends. हमारा यहाँ क्योशन है, why a little boy in a rickshaw was coughing so much? कि जब बच्चे अतलस बावडी देखने के लिए जा रहे थे, तो उन्होंने जब क्रोसिंग पर उनकी बस रुख जाती है, तो उन्होंने एक बच्चे को rickshaw में बैटे हुए, खासते हुए देखा था, तो वो बच्चा क्यों खास रहा था, due to horn, horn की वज़े से, smoke की वज़े से, vickles की वज़े से या none of these, तो बच्चा क्यों खास रहा था, smoke की वज़े से, due to smoke, फीट की PDF का लिंक आपको description box में मिलेगा, वहां से आप इस PDF को डाउनलोड करके आप practice कर सकते हैं, next आपका question है, which state of India have oil fields, कि इंडिया के व इन सभी states में oil fields है, next हमारा question है, beside oil, what else is found deep inside the earth, की तेल के अलावा, inside the earth हमें क्या क्या चीज़े मिलती है, तो यहां पर आपका answer होगा, water, gold, diamond, या all of these, तो यह सभी चीज़े हमें inside the earth मिलती है, where is Adla step well located, जो Adla जो बावडी है, वो कहां पर है, वो आपकी एहम्दाबाद में ह From where do we get petrol, हमें petrol कहां से मिलता है, inside the earth, where is Ahmedabad, Ahmedabad कहां पर है, Ahmedabad आपका गुजरात में है, next है आपका question, which mode of transport does not cause pollution, से की pollution नहीं होता है, जो आपकी cycle है, उससे pollution नहीं होता है, which of the following fuels gives least smoke, जिनसे की कम धुआ निकलता है, आपका diesel, petrol या CNG, आपका CNG है, जिससे कम धुआ निकलता है, यह है, petrol diesel से सस्ती भी होती है, और environment को pollute भी कम करती है, to clean oil found deep down in the earth, it is sent to, कि जब हमें तेल को clean करना होता है, तो हम उसको अर्थ से निकाल कर कहां पर भेजते हैं, हम उसको अर्थ से निकाल कर refineries में भेज देते हैं, which of the following is obtained from petroleum, हम हमें petroleum से क्या-क्या मिलता है, wax, petrol, LPG या all of these, हमें petroleum है, उससे हमें यह सभी चीज़े मिलती है, तो हम क्या करेंगे all of these, How many peoples in our country use ooplay, wood and dry crings to cook food? कि खाने को पकाने के लिए हमारी जो country है, उसके कितने लोग ooplay, लकडी और सुखी टहनियों का यूज़ करते हैं, तो आपकी two-third population है, वो आज भी ooplay और लकडियों का यूज़ करती है, खाना बनाने के लिए, which gas is used for cooking in homes? कि घर में खाना पकाने के लिए आप कौन से gas यूज़ करते हो, तो आप यूज़ करते हो, LPG, LPG is a cooking gas, name the fuels used in villages, कि गाओं में कौन से fuel का यूज़ किया जाता है, wood, ooplay, cng, a या b, तो wood और ooplay दोनों का ही यूज़ किया जाता है, आपका right option होगा, d, what are some of the alternative fuels used in vehicles in present time? कि present time में vehicles में fuel के अलावा और कौन कौन से चीज़े use की जा रही है, so petrol के अलावा cng, LPG, diesel या all of the above, आज के समय में fuel के अलावा means petrol के अलावा cng, LPG और diesel ये सभी चीज़े use की जा रही, हापे हम लिखेंगे all of these, which of the following is not a by-product of petroleum, कि petroleum से वो कौन से चीज़े जो हमें नहीं मिलत है, paint, wax, paper या plastic, तो जो हमें papers है, वो हमें petroleum से नहीं मिलते हैं, जिन बच्चों ने chapter को अच्छे से समझा है, read किया है, वो in question को आसानी से tick कर पा रहे होंगे, where petroleum is clean and its by-products are separated, कि petroleum वो clean कहां किया जाता है, और उसके अंदर जितने भी products होते हैं, उनको separate किया जाता है, कहां पर तो उन्हें क्या जाता है, refineries में, wickles run on, जो wickles होते हैं, वो किस पे run करते हैं, water पे, wind पे, fuel पे या nuclear energy पे, तो वो करते हैं, आपके fuel पर run करते हैं, which of the following disease is caused by smoke coming out from wickles, जो wickles से जो smoke निकलता है, उसे कौन-कौन से बिमारिया हो सकती है, तो उसे आपको, जो sans-related बिमारि जैसे कि आपका अस्तमा है, वो आपको वickles से निकलने वाले smoke से होता है, pollution से होता है, in which of the following state, there are no oil fields, कि इन में से वो कौन सा state है, जहां पर एक भी oil fields नहीं है, तो वो है आपका सिक्किम, full form of CNG, CNG की full form क्या है, compressed natural gas, arrange these steps in order, आपको इन सभी steps को एक order में arrange करना है, petroleum को inside the earth निकालते हो, तो आप कौन कौन से steps को follow करेंगे, petrol pump, refinery, drilling या petrol depot, तो सबसे पहले आप उसको drill करेंगे, फिर आप उसको refinery में भेजेंगे, फिर petrol depot पे भेजेंगे, फिर आप petrol pump पर उसे send करेंगे, तो यहाँ पर आपका right order क्या होगा, three, two, four, one, which of the following things is not extracted from the earth? कि अर्थ से वो कौन सी चीज़ जो हमें नहीं मिलती है, diamond मिलता है, gold मिलता है, petrol मिलता है, और जो silk है, वो हमें inside the earth नहीं मिलता है, how much distance Adler's step well is from Ahmedabad? कि Ahmedabad से जो Adler's की बावडी थी, वो कितनी दूर थी, तो वो लगबग आपकी 18 km दूर थी, जो Abraham था, वो roads पर क्या count करता है, वो road पर bicycles count करता है, which of the vehicles does not give off smoke? वो कौन सा vehicle है, जो जिससे smoke नहीं निकलती है, तो वो है आपका bicycle, all the vehicles stop at which traffic light? जो सारे vehicles होते हैं, वो कौन सी traffic light पर रुख जाते हैं, तो वो जब आपकी red light होती है, तो सभी vehicles रुख जाते हैं, what is found inside the earth, कि earth के inside आपको क्या क्या चीज़े मिलती है, so inside the earth आपको petroleum, wax, water, all of these, ये सभी चीज़े आपको मिलती है, energy made by using sunlight is made cold, जो energy sunlight से बनती है, उसे आप क्या बोलते हैं, sun energy, surya energy, agni energy, solar energy, तो से हम बोलेंगे solar energy, benefits of switch off the engine of vehicles at red light, जब आप red light पर अपने vehicles का switch off कर देते हो, तो उसे आपको क्या क्या benefit होंगे, less noise, noise कम होगा, pollution भी कम होगा, petrol सेव होगा, all of these, ये सभी चीज़े होंगी, ये सभी benefits हमें होंगे, next time more traffic on road can cause, कि यदि road पर ज़्यादा traffic होगा, तो उसे क्या होगा, उसे pollution होगा, तो उसमें होती है, आपकी LPG, pollution occurs from honking of vickers, जो vickers ये जो आवाज होती है, वो कौन सा pollution है, आपका air pollution है, water है, soil है ये noise है, तो वो आपका noise pollution है, जो vickers से honking की आवाज होती है, वो we can do to save fossil fuel, कि आपको जो जिवाज में इंधन है, उसको save करने के लिए आप क्या कर सकते हैं, आप bicycle से ride कर सकते हैं, next application, which are portion fuel among the following, इन में से कौन सा आपका जिवाज में इंधन है, तो coil है, petrol है, natural gas है, all of these, which is not a petroleum based product, जो petroleum से हमें नहीं मिलता है, gasoline, wax, kerosene या magnet, जो magnet है, वो हमें petroleum से नहीं मिलता है, which among the following substance is also used to make paints and plastics, plastic और paint बनाने में आप किसका use करेंगे, petroleum, coil, wax, या none of these, तो इसमें आप petroleum का use करेंगे, which is not a fuel, एक fuel नहीं है, petroleum, diesel, kerosene या water, तो जो water है वो एक fuel नहीं है, next है CNG is a gas, what is full form of LPG, LPG की full form क्या होगी आपकी, liquid fight petroleum gas, next है petroleum is made up of dead organism, which are transformed in the absence of air, जो dead organism जो होते हैं, जो वो rocks के बीच में फर्स जाते हैं, तो महाँ पर high heat और pressure होने के कार्ट, जो petroleum है वो बनता है, महाँ पर air नहीं होती है, बिलकुल भी, which of the following is known as black gold, black gold क्या होता है, आपका black gold बोला जाता है, कोईले को, it's a coil, which of the following is known as liquid gold, liquid gold होता है आपका petroleum, what is petroleum like, petroleum कैसा होता है, black, thick, smelly, या all of these, तो जो petroleum होता है, वो black होता है, गाढ़ा होता है, उसमें एक अलग सी smell होती है, और बहुते dark color का होता है, where is petroleum used, petroleum को कहाँ पर use किया जाता है, so petroleum को आप wickles को run करने के लिए use कर सकते हो, machines को run करने के लिए use कर सकते हो, as a kerosene, LPG, all of these, इसका अंसर होगा आपका, all of these, आप इन सभी कामों में petroleum का use कर सकते हैं, how is petroleum formed under the ground, कि under the ground जो petroleum है वो कैसे बनता है, by machines के थुरू बनता है, man-made होता है, naturally होता है, none of these, तो जो under the ground जो petroleum है, वो naturally बनता है, और बहुत slowly बनता है, petroleum को बनने में काफी लाखों करोडों साल उसमें लग जाती है, आपको ये worksheet कैसी लेगी, प्लीज आपुशे कॉमेंट करके जरूर बताए, thanks for watching, have a good day,